हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सामान्य विज्ञान के उन 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो हमारे विभिन्न वनडे परीक्षाओं, खास करके एसएससी व रेलवे में यहाँ से चार से पाँच प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन प्रश्नों को देखना आरंभ करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न है सामान्य विज्ञान का, नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? नीला थोथा का रासायनिक नाम बताना है तो होता है कॉपर सल्फेट, यानी विकल्प नंबर ये हमारा आंसर होगा। नीला थोथा का रासायनिक नाम होता है कॉपर सल्फेट। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को। क्वेश्चन नंबर दो है हमारा, रेडियो सक्रियता की इकाई बतानी है हमें दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो में। तो क्यूरी भी होता है, बेकुरल भी होता है और रदरफोर्ड भी होता है, यानी हमारा आंसर होगा यहाँ पे विकल्प नंबर डी। रेडियो सक्रियता की इकाई होती है क्यूरी, बेकुरल और रदरफोर्ड, ये तीनों। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन को, यूरिया का रासायनिक सूत्र हमें बताना है क्वेश्चन नंबर तीन में। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों N H two C O N H two, यानी विकल्प नंबर सी। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन हमारे विभिन्न वनडे परीक्षाओं में, खास करके एसएससी व रेलवे में यहाँ से चार से पाँच प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो दोस्तों, आप इन क्वेश्चंस को कॉन्सेंट्रेट होकर नॉलेज लें व इनका रिवीजन करें, ताकि दोस्तों इन प्रश्नों से आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर रहें। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, लोहे पर जंग लगना निम्न में से किसका उदाहरण, ये हमसे पूछा जा रहा है दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार में। लोहे पर जंग लोहे पर जंग लगना निम्न में से किसका उदाहरण है? तो यह है ऑक्सीकरण का। किसका? ऑक्सीकरण का, यानी हमारा आंसर होगा यहाँ पे विकल्प नंबर ये। नेक्स्ट देखेंगे फाइव नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, एलपीजी में मुख्यतः होती है। एलपीजी में जो हमारा सिलेंडर होता है दोस्तों, उसमें बताना है कि मुख्यतः क्या होता है। तो मीथेन भी होता है, प्रोपेन भी होता है व ब्यूटेन भी होता है, यानी हमारा आंसर होगा यहाँ पे विकल्प नंबर सी, मीथेन, प्रोपेन व ब्यूटेन। मीथेन, एथेन, एक्सेन होगा ना ये तीनों, इसका आंसर होगा विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स को। सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा, प्राकृतिक रबड़ प्राकृतिक रबड़ का वल्कनीकरण करने के लिए कौन सी विधि प्रयुक्त होती है? प्राकृतिक रबड़ का वल्कनीकरण करने के लिए कौन सी विधि प्रयुक्त होती है? क्वेश्चन नंबर छः में हमें बताना है। तो हमारा आंसर होगा गंधक के साथ गर्म करना, यानी विकल्प नंबर ये, गंधक के साथ गर्म करना प्राकृतिक रबड़ का वल्कनीकरण कहलाता है। नहीं देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन को। क्वेश्चन नंबर सेवन है, ऑक्सीकरण की अपक्रिया में क्या होता है? ऑक्सीकरण की अपक्रिया में क्या होता है? तो क्या होता है दोस्तों, प्रोटॉन्स खोते हैं, ये होगा नहीं, न्यूट्रॉन्स खोते हैं, इलेक्ट्रॉन्स प्राप्त होते हैं, ऐसा कुछ नहीं दोस्तों। ऑक्सीकरण की अपक्रिया में इलेक्ट्रॉन्स खोते हैं, क्या? इलेक्ट्रॉन्स, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ। आठ नंबर क्वेश्चन में दोस्तों ट्रिप्सिन क्या करता है ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर आठ में। तो हमारा आंसर होगा प्रोटीन का विघटन करता है, प्रोटीन का विघटन करता है, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट देखेंगे nine number question, क्वेश्चन है नाइन नंबर हमारा, बेंजीन की खोज किसने की है हमें बताना है दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन में कि बेंजीन की खोज किसने की, तो हमारा आंसर होगा माइकल फैराडे, विकल्प नंबर ये, बेंजीन की खोज माइकल फैराडे ने की थी। नेक्स्ट देखेंगे ten number question, stainless steel, stainless steel किन धातुओं का मिश्रण होता है? क्वेश्चन नंबर दस है, स्टेनलेस स्टील किन धातुओं का मिश्रण होता है? तो हमारा आंसर होगा क्रोमियम, निकिल और लोहा का, क्रोमियम, निकिल और लोहा का। नेक्स्ट देखेंगे eleven number question, Einstein, question number eleven है, आइंस्टाइन का सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र में रहे, ये हमें बताना है। अलेवन नंबर क्वेश्चन में आइंस्टाइन का सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र में रहा, तो हमारा आंसर होगा दोस्तों आपेक्षिकता संबंधी सामान्य और विशेष सिद्धांत, यानी विकल्प नंबर ये। फिर से इसको रिवीजन करेंगे, आइंस्टाइन का सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र में रहा, तो आपेक्षिकता संबंधी सामान्य और विशेष सिद्धांत में। नेक्स्ट देखेंगे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन जो कि हमें सुमेलित करने हैं। क्वेश्चन पूरा हम अपने सामने कर लेते हैं, सुमेलित करना है इनमें। तो दोस्तों ये है हमारा रतौंधी जिसके सामने विटामिन बी ट्वेल्व दिया गया है, बी नंबर है एनीमिया जिसके सामने विटामिन सी दिया गया है, सी नंबर है रिकेट्स जिसके सामने विटामिन ए दिया गया है, और डी नंबर है स्कर्वी जिसके सामने विटामिन डी दिया गया है। इस तरह से दोस्तों ये एलिमिनेशन करके इनको हम लोग सॉल्व करेंगे और यहाँ से दोस्तों हमारे चार क्वेश्चन एक साथ क्लियर हो जाते हैं विटामिन से संबंधित। तो चलिए हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। ये नंबर है रतौंधी, रतौंधी किसकी कमी से होता है दोस्तों? तो ये होता है विटामिन ए की कमी से। किसकी? विटामिन ए की कमी से, यानी हमारा बनना है ये का थ्री, ये का थ्री हम लोग विकल्प में देखेंगे तो हमारे ये और डी में मिला है, यानी बी और सी ये दोनों विकल्प हमारे कट गए, केवल दो विकल्प बने हैं, बच गए हैं ये नंबर विकल्प और डी नंबर विकल्प, तो उत्तर हमारा इन्हीं में निकलेगा। नेक्स्ट एनीमिया, एनीमिया कौन सी विटामिन की कमी से होता है, हम लोगों को ये देखना है दोस्तों इसमें। तो एनीमिया कौन से होता है? विटामिन बी ट्वेल्व से। किससे? विटामिन बी ट्वेल्व से, यानी बी का हमारा वन होगा। अब ये का थ्री बी का वन किस में है? अभी डी में भी चल रहा है और ये में भी चल रहा है। आगे हम लोग देखेंगे रिकेट्स, सी है हमारा रिकेट्स, रिकेट्स किसकी कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से होता है। अब बनना दोस्तों ये का थ्री बी का वन और सी का फोर, ये का थ्री बी का वन और सी का फोर, डी नंबर विकल्प हमारा आंसर आ रहा है दोस्तों यहाँ पे, ये भी कट गया हमारा। तो इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने एलिमिनेशन पद्धति को अपनाकर इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। पूरा हम रिवीजन करेंगे इसका एक बार। ये का हमारा दोस्तों रतौंधी हो गया, विटा बी ये का थ्री विटामिन ए, बी का दोस्तों एनीमिया का विटामिन बी ट्वेल्व, सी का विटामिन डी यानी रिकेट्स, और सी का दोस्तों स्कर्वी का विटामिन सी, यानी हमारा बना दोस्तों ये का थ्री बी का वन सी का फोर और डी का two, three one four two, three one four two हमारा विकल्प नंबर डी में बनना है, ये हमारा आंसर हो रहा है। नेक्स्ट देखेंगे अगले क्वेश्चन को हम लोग, न्यूरोसिस, थर्टी नंबर क्वेश्चन है, न्यूरोसिस किस अंग से संबंधित है? न्यूरोसिस किस अंग से संबंधित है? तो यह मस्तिष्क से संबंधित, यानी हमारा आंसर होगा यहाँ विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट देखेंगे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन हमारे सामने है। क्वेश्चन दोस्तों, भारत के निम्नलिखित भू उपग्रहों के छोड़े जाने का सही क्रम क्या है? दोस्तों हमें बताना है, ये चार भू उपग्रह दिए गए हैं ए बी सी डी करके, इनको छोड़े जाने का क्रम है दोस्तों। सबसे पहले कौन छोड़ा गया, उसके बाद कौन, उसके बाद कौन, उसके बाद कौन, ये हमें बताना है दोस्तों। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे पहला कौन है, तो भारत का पहला दोस्तों विकल्प में ही पूछा जाता है उपग्रह कौन है, तो वो आर्यभट्ट है, या ना पहला तो हमारा मिल गया दोस्तों एक दो एक। उसके बाद दूसरे पर क्या आएगा दोस्तों ना, तो आर्यभट्ट के बाद क्या छोड़ा गया था, भास्कर छोड़ा गया था। उसके बाद क्या छोड़ा गया दोस्तों, उसके बाद रोहिणी आर एस छोड़ा गया और लास्ट में एप्पल छोड़ा गया, जो भी दोस्तों अपडेटेड है। तो ये मैं दोस्तों आर्यभट्ट, उसके बाद भास्कर, उसके बाद रोहिणी आर एस, उसके बाद एप्पल, यानी एक दो तीन चार, ये क्रम से ही मिल गया दोस्तों। तो हम विकल्प में देखेंगे एक दो तीन चार, तो मिला हमें विकल्प नंबर ये में। इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों विकल्प नंबर ये। नहीं देखेंगे fifty number question, fifty number question है हमारा, विटामिन सी का रासायनिक नाम बताना है हमें फिफ्टी नंबर क्वेश्चन में। तो क्या होता है दोस्तों, एस्कॉर्बिक अम्ल। क्या होता है, एस्कॉर्बिक अम्ल, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर बी। विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। आगे देखेंगे दोस्तों सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन को। सब्सक्राइब करें दोस्तों हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह की वीडियो के लिए। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन का कार्य बताना है। तो क्या होता है दोस्तों हीमोग्लोबिन का कार्य, ऑक्सीजन का परिवहन करना या ऑक्सीजन ले जाना, यानी विकल्प नंबर बी हमारा आंसर होगा। हीमोग्लोबिन का कार्य होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना। नेक्स्ट देखेंगे सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, पेसमेकर का कार्य है, हमें बताना है दोस्तों पेसमेकर का क्या क्या है, तो दिल की धड़कन प्रारंभ करना, यानी विकल्प नंबर डी, या धड़कन चलाना दोस्तों, जो सांस चलाता है पेसमेकर, इसमें लगता है हृदय की गति का दोस्तों वो कंटिन्यू करता है, उसे क्या कहते हैं, पेसमेकर कहते हैं। ऐसा भी आप लगा सकते हैं बात। आगे देखेंगे हम लोग एट्टी नंबर क्वेश्चन, दूध के दही के रूप में जमने का कारण पूछा गया दोस्तों एट्टी नंबर क्वेश्चन में, तो हमारा आंसर होगा लैक्टोबैसिलस, यानी आंसर होगा विकल्प नंबर सी, दूध के दही में के रूप में जमने का कारण है लैक्टोबैसिलस। नेक्स्ट देखेंगे नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी, ये हमें बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में रेबीज के टीके की खोज किसने की थी, तो की थी लुई पाश्चर ने, यानी विकल्प नंबर बी हमारा आंसर होगा लुई पाश्चर। नेक्स्ट देखेंगे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, फल पकाने वाला हार्मोन पूछा जा रहा है दोस्तों ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन में, तो कौन सा होता है, एथिलीन। कौन सा, एथिलीन। फल पकाने वाला हार्मोन होता है एथिलीन। आगे देखेंगे दोस्तों twenty one number question, subscribe करें दोस्तों हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा, प्रकाश वर्ष इकाई है, ये हमें बताना दोस्तों ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, हम लोग जानते ही हैं। तो किसकी इकाई है, दूरी की। किसकी, दूरी की। प्रकाश वर्ष को किस में मापा जाता है, दूरी में मापा जाता है, ऐसा भी आप कह सकते हैं। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, न्यूटन की गति का प्रथम नियम कौन सा है दोस्तों, ये बताना हमें 22 नंबर क्वेश्चन में। न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है, तो वह जड़त्व का नियम, यानी विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे 23 नंबर क्वेश्चन, सोनार अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है, ये हमसे पूछा जा रहा है दोस्तों विकल्प क्वेश्चन नंबर 23 में। तो सोनार अधिकांशतः किसके द्वारा प्रयोग में लाया जाता है, नाविकों द्वारा, क्योंकि इससे गहराई गहराई मापा जाता है समुद्रों की। तो सोनार अधिकांशतः या अधिकांश रूप में प्रयोग में लाया जाता है नाविकों द्वारा। नेक्स्ट देखेंगे इस क्वेश्चन दोस्तों, इस सीरीज का second last question, question number 24, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है किस पे आधारित है दोस्तों, तो नाभिकीय विखंडन पर। यहीं से क्वेश्चन और बनता है दोस्तों, नाभिकीय पूछा जाता है, नाभिकीय संलयन जो हमारा आंसर बनता है दोस्तों वो परमाणु बम के बाद दूसरा हमारा कौन सा बनता है दोस्तों, हाइड्रोजन बम। हाइड्रोजन बम आधारित होता है तो नाभिकीय संलयन पर, और परमाणु बम दोस्तों जो आधारित होता है, सिद्धांत आधारित है तो हमारा बनता है दोस्तों परमाणु नाभिकीय विखंडन पर, यानी नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन, यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं, हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन और परमाणु बम नाभिकीय विखंडन। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है धान में खैरा रोग किसकी कमी के कारण होता है, ये हमें बताना है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25 में, इस सीरीज के लास्ट क्वेश्चन में। तो दोस्तों हमारा आंसर होगा जस्ता। क्या जस्ता। धान में खैरा रोग किसकी कमी के कारण लगता है, तो खैरा की कमी के, जस्ता की कमी के कारण दोस्तों धान में खैरा रोग लगता है। इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने टॉप 25 जनरल साइंस के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को यहाँ टेस्ट सीरीज के जरिए सॉल्व किया है। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों ने भी सॉल्व किया होगा। दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चन है जो आपकी एसएससी, रेलवे और अन्य क्वेश्चन परीक्षाओं में भी दोस्तों यहाँ से 4 से 5 क्वेश्चन आपके बनते ही हैं जो बार बार रिपीट होते चले आए हैं। तो इन क्वेश्चनों को दोस्तों आप बराबर प्रिपेयर रहिए अपने एग्जाम के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले वीडियो के साथ। दोस्तों अगर हमारा टेस्ट सीरीज़ आपको पसंद आया तो हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thanks for watching.